नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ और आप देख रहे हो SS Crick Fantasy. यहाँ पर मैं आपको मैच से रिलेटेड हर इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देने की पूरा कोशिश करूँगा, जिसके मदद से आप एक बेहतरीन फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बनाने में कामयाब होंगे। After toss, pitch report, playing eleven, कुछ फर्दर अपडेट, ये सभी मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर इन्फॉर्म करता हूँ। इसके अलावा स्मॉल लीग का टीम एंड कौन सा प्लेयर आज आपका ट्रम्पिंग हो सकता है, ये सभी मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर इन्फॉर्म करता हूँ। इसीलिए टेलीग्राम चैनल के साथ जुड़ना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। नीचे डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, आप लिंक के थ्रू हमारे साथ टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हो। इस चैनल पर मैं हर रोज़ इंपॉर्टेंट मैच का डिटेल्स एनालाइज करके वीडियो बनाता हूँ और स्टैटिकली एंड लॉजिकली प्रेडिक्शन देता हूँ, जिसके मदद से आप ना सिर्फ स्मॉल लीग, ग्रैंड लीग में भी एक अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हो। इसीलिए इस चैनल के साथ सब्सक्राइब करके जुड़े रहिएगा। शुरुआत करते हैं नामीबिया और यूएसए के बीच में world cup qualifier match prediction. बहुत सारे लोग इस टाइप का मैच को हल्के में ले लेता है, लेकिन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट मैच रहता है। ये जो लीग वगैरह चलता है ना, जैसे आईपीएल हो गया, पीएसएल हो गया, मतलब उस मैच से बहुत ही इंपॉर्टेंट मैच ये सब होता है, क्योंकि ये वर्ल्ड कप क्वालिफायर का मैच है, आप समझ सकते हो। जो खेला जाने वाला है 26 मार्च यानी कि कल संडे 1 पीएम। कहाँ पर? वांडरर क्रिकेट ग्राउंड विंडहोक नामीबिया पर। आप देख लेते हैं पिच रिपोर्ट। नामीबिया पर जो पिच है ना, मतलब विंडहोक पर, वो जनरली न्यूट्रल विकेट आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर बैलेंस विकेट रहने वाला है, पेसर और स्पिनर बैट्समैन सभी को इक्वल सपोर्ट मिलने वाला है। और यहाँ पर रन आपको ज़्यादा नहीं देखने को मिलेगा, क्योंकि ये जो दो टीम है ना, ये आप इन दोनों के पास उतना भी स्ट्रॉन्ग बैट्समैन नहीं है, इसीलिए आपको 250 तक ही स्कोर देखने को मिल जाएगा। 250 भी बहुत हो जाएगा, 220 या 220 230 तक आपको स्कोर देखने को मिल जाएगा। और पेसर और मतलब ऑलराउंडर जो है ना, बॉलिंग सेक्शन और ऑलराउंडर सेक्शन से आप ज़्यादा से ज़्यादा प्लेयर को पिक मतलब पिक करना, क्योंकि बैट्समैन सेक्शन से आपको ज़्यादा पॉइंट नहीं देने वाला है। यहाँ पर तो अभी तक एक ही ओडीआई मैच खेला जा चुका है, जो नामीबिया और ओमान के बीच में। नामीबिया ने पहले बैटिंग करते हुए 226 किया था और ओमान ने 81 पर ऑल आउट कर दिया था। मैंने आपको बोला था यहाँ पर 220 230 तक मतलब बहुत ज़्यादा रन होता है, क्योंकि ये जो टीम यहाँ पर खेलता है ना, ये उतना भी स्ट्रॉन्ग टीम नहीं है। आप देख सकते हो नामीबिया ने 226 किया, लेकिन वही रन ओमान ने चेज नहीं कर पाया, 81 पर ही ऑल आउट हो गया था। इसलिए आप 220 तक एवरेज स्कोर मान के चल सकते हो और बॉलर और ऑलराउंडर के ऊपर ज़्यादा फोकस कर सकते हो। आप देख लेते हैं नामीबिया की possible playing 11 with recent form, with head to head record, with venue record. Fouché के साथ आपको लॉरेंस को ओपनिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा। फाउची क्या ये रिसेंट फॉर्म है, ठीक ठाक फॉर्म है, एक आध दो बार बॉलिंग भी डाल लेता है और कभी कभार बॉलिंग भी नहीं डालता है, मतलब एवरेज प्लेयर है, आप चाहो तो इसको पिक कर सकते हो। उसके बाद लॉरेंस है, लॉरेंस का ये फॉर्म देख सकते हो, मतलब एक मैच में फ्लॉप हो गया, लेकिन ऑलमोस्ट सारे के सारे मैच में एवरेज स्कोरिंग करके या 24 का एवरेज है, आप देख सकते हो। नंबर तीन पर मिचेल वैन लिंगन है। लिंगन का ये रिसेंट फॉर्म है, आप देख सकते हो, मतलब एक और दो मैच को छोड़ के ऑलमोस्ट सारे के सारे मैच में स्कोरिंग किया है और एक शतक भी मार दिया है। और आप देख सकते हो रिसेंटली 23 मैच में 40 की एवरेज है, ठीक ठाक है, मतलब एक एवरेज भी होने वाला है। इरासमस है, इरासमस नामीबिया के कैप्टन है और आप देख सकते हो इसका फॉर्म 43 की एवरेज है लास्ट 34 मैच में, लेकिन कुछ मैच में मतलब रिसेंटली कुछ मैच में उतना ज़्यादा फॉर्म नहीं दिखा पाया। यहाँ पर विकेट लेस गया है, बैटिंग नहीं आया और यहाँ पर भी बैटिंग आया तो फ्लॉप हो गया, यहाँ पर जीरो पर आउट हो गया। लेकिन ये भी एक इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है क्योंकि नामीबिया की तरफ से नंबर वन अभी तक बैट्समैन है, इसीलिए आप इसको ज़रूर पिक कर सकते हो। पाँच पर आपको ईयरटन को देखने को मिल जाएगा। ईयरटन का ये रिसेंट फॉर्म है, आप देख सकते हो, उतना भी ठीक ठाक नहीं है। उसके बाद ग्रीन है, ग्रीन का भी ये रिसेंट फॉर्म है, मतलब एक मैच में स्कोरिंग आया लेकिन ऑलमोस्ट सारे के सारे मैच में ही फ्लॉप हो गया था, आप देख सकते हो। उसके बाद पिक्की फैंसी है, फैंसी का ये रिसेंट फॉर्म है, आप देख सकते हो, ये इंपॉर्टेंट पिक हो सकता है क्योंकि ये बैटिंग और बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट दे सकते हैं और बॉलिंग से खास करके मतलब विकेट चटकाया, बैटिंग से नहीं तो बॉलिंग से आपको मतलब स्कोर करके ही देगा। 19 मैच में 23 की एवरेज बैटिंग से आप देख सकते हो और इस वेन्यू के ऊपर भी ठीक ठाक है, बॉलिंग से भी चार मैच में दो विकेट चटकाया, मतलब ठीक ठाक है, उतना भी मतलब ख़राब नहीं है और उतना भी अच्छा नहीं है। उसके बाद स्कॉल्टेज है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। ये बैटिंग से नहीं तो बॉलिंग से और बॉलिंग से नहीं तो बैटिंग से आपको पॉइंट दे ही देगा और ऑलमोस्ट ये सारे के सारे मैच में विकेट चटकाता है, ये विकेट टेकिंग बॉलर है। उसके बाद ट्रम्पमैन है, ट्रम्पमैन का ये रिसेंट फॉर्म है, आप देख सकते हो, ये भी विकेट टेकिंग बॉलर है, ऑलमोस्ट सारे के सारे मैच में विकेट चटकाया और मतलब आप देख सकते हो एक मैच एक मैच में तो फाइव विकेट भी चटका दिया और दो मैच में थ्री विकेट थ्री विकेट करके चटकाया और ये कुछ रन भी आपको करके दे सकता है। उसके बाद लुंगे मैनी है, लुंगे मैनी का ये रिसेंट फॉर्म है, आप देख सकते हो, ये भी विकेट टेकिंग बॉलर है, ऑलमोस्ट सारे के सारे मैच में ही विकेट चटका। उसके बाद सिकांगो है, सिकांगो का यह रिसेंट फॉर्म है, ये भी विकेट टेकिंग बॉलर है। मैं आपको इसलिए बोल रहा था कि बैट्समैन सेक्शन से ज़्यादा आप बॉलिंग सेक्शन से ज़्यादा प्लेयर को पिक कर सकते हो, क्योंकि ये बॉलिंग में तो विकेट चटकाने ही वाला है, लेकिन बैटिंग में भी ये आपको 10-20 तक रन का योगदान दे सकता है। इसीलिए बॉलिंग और ऑलराउंडर सेक्शन से ज़्यादा से ज़्यादा मतलब प्लेयर को पिक करना। अब ओपन बॉलर और डेथ बॉलर देख लेते हैं। यहाँ पर ओपन बॉलर डेथ बॉलर उतना भी मतलब कंफर्म नहीं रहता है, जो इंपॉर्टेंट बॉलर रहता है वही डेथ में आता है और ओपन भी वही करता है। फिलहाल आप सिकांगो और स्कॉल्टेज को ओपन मतलब पावरफुल में बॉलिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा और डेथ में आप यही दोनों को ही बॉलिंग करते हुए जनरली मतलब देखने को मिल सकता है। अब बेंच पर कुछ प्लेयर है, आप उसका भी रिकॉर्ड चाहो तो देख सकते हो। आप देख लेते हैं यूएसए की possible playing eleven with decent form. Xavier Marshall के साथ आपको टेलर को ओपनिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा। एक्सावियर का ये रिसेंट फॉर्म है, आप देख सकते हो, कुछ खास नहीं है, लेकिन स्टीवन टेलर ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। आप इसका रिकॉर्ड देख सकते हो, काफ़ी शानदार फॉर्म में है। बैटिंग से नहीं तो बॉलिंग से, बॉलिंग से नहीं तो बैटिंग से, मतलब बैटिंग बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट देने वाला है। ये कैप्टन वाइस कैप्टन की एक परफेक्ट चॉइस होने वाला है, इसलिए ये मस्ट पिक होने वाला है। उसके बाद मुन्नाक पटेल है, मुन्नाक पटेल का ये रिसेंट फॉर्म है, आप देख सकते हो, मतलब एक मैच को छोड़ के ऑलमोस्ट सारे के सारे मैच में ही स्कोरिंग किया है और आपको शायद इसको विकेट कीपिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा, इसीलिए ये विकेट कीपर सेक्शन से भी आपको ट्वेंटी थर्टी तक पॉइंट दे सकते हैं, इसीलिए ये भी एक इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। होलैंड का ये रिसेंट फॉर्म है, ये भी काफ़ी शानदार फॉर्म में है, बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट मतलब दे सकता है। अगर होलैंड खेलते हैं तो ये भी मास्टर पिक होने वाला है। उसके बाद घोड़ी है, घोड़ी का ये रिसेंट फॉर्म है, कुछ ठीक ठाक नहीं है। होमराज है, होमराज का भी रिकॉर्ड कुछ ठीक ठाक नहीं है, एक मैच में स्कोरिंग किया है, दो मैच में आप देख सकते हो, लेकिन ये जनरली फ्लॉप हो जाता है। उसके बाद एरोन जॉन्स है, उसका भी रिकॉर्ड आप देख सकते हो, ये बॉलिंग नहीं करने वाला है, ये बैटिंग से भी उतना ज़्यादा फॉर्म नहीं है, इसलिए इसको आप ड्रॉप कर सकते हो। थेरॉन है, थेरॉन का भी फॉर्म कुछ ठीक ठाक नहीं है। उसके बाद निसर्ग पटेल, ये इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है, ये बैटिंग बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट दे सकते हैं, आप देख सकते हो, मतलब ऑलमोस्ट सारे के सारे मैच में विकेट चटकाया और बैटिंग से भी बीस तीस रन का योगदान आप इससे देखने को मिल जाएगा, इसलिए ये मास्टर पिक होने वाला है। उसके बाद सुब्राहम नेत्रावलकर, ये यूएसए का कैप्टन है और ऑलमोस्ट सारे के सारे मैच में विकेट चटका है और ये विकेट टेकिंग बॉलर है, इसके पास विकेट टेकिंग एबिलिटी है, इसीलिए ये मास्टर पिक होने वाला है। उसके बाद कैमरून स्टीवेंसन है, स्टीवेंसन अगर खेलते हैं तो ये मास्टर पिक होने वाला है। ओपनिंग बॉलर की बात करें तो नेत्रावलकर के साथ आपको स्टीवेंसन को ओपनिंग करते देखने को मिल जाएगा और डेथ में नेत्रावलकर भी आ सकते हैं, स्टीवेंसन और निसर्ग पटेल भी आ सकते हैं। बेंच पर कुछ प्लेयर है, आप चाहो तो उसका भी रिकॉर्ड देख सकते हो। विकेट कीपर सेक्शन से आपको मुन्नाक पटेल को देखने को मिल जाएगा और ग्रीन को देखने को मिल जाएगा। फिलहाल मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप मुन्नाक पटेल के साथ जा सकते हो, क्योंकि ये नंबर तीन पर बैटिंग करने आएगा और इसका रिसेंट फॉर्म भी ठीक ठाक है, मतलब ट्वेंटी सिक्स का फॉर्म है, मतलब एवरेज है रिसेंट फॉर्म। और ग्रीन का मतलब बैटिंग उधर बहुत ही नीचे आता है और ये इसका उतना भी फॉर्म ठीक ठाक नहीं है, इसलिए आप इसको ड्रॉप कर सकते हो, मुन्नाक पटेल को पिक कर सकते हो। बैटिंग सेक्शन से आप इरेसमास को पिक कर सकते हो, ये इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। जोनस को पिक कर सकते हो, एरोन जोन्स, और लेनिंगे को पिक कर सकते हो। लेनिंग किंग का ये रिसेंट फॉर्म मैंने आपके आपको दिखाया था, ये भी इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। ऑलराउंडर सेक्शन से आप फैंसी को पिक करना और टेलर को पिक करना, ये दोनों मस्ट पिक होने वाला है। निसर्ग पटेल, मैं निसर्ग पटेल का फॉर्म आपको दिखाया था, काफ़ी शानदार फॉर्म में है और बैटिंग बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट दे सकते हैं। आप ये टोन को चाहो तो पिक कर सकते हो, लेकिन इसका फॉर्म कुछ ठीक ठाक नहीं है और ये हालांकि विकेट लेस जाता है मोस्ट ऑफ the time, लेकिन बैटिंग से आपको कुछ रन दे सकता है। और ये ऑलराउंडर सेक्शन से आता है, मतलब ये ऑलराउंडर है प्रॉपर, बैटिंग से नहीं तो बॉलिंग से कहीं ना कहीं से आपको पॉइंट दे ही देगा। फिलहाल आप चाहो तो इसको पिक कर सकते हो। उसके बाद बॉलिंग सेक्शन से नेत्रावलकर ये मास्टर पिक होने वाला है और स्कॉल्टेज, ये दोनों मास्टर पिक होने वाला है। अगर अली खान खेलते हैं तो ये भी मास्टर पिक होने वाला है, लेकिन मुझे नहीं लगता है अली खान इस मैच में खेलने वाला है क्योंकि ये अनअवेलेबल है। और ट्रम्पमैन है, ट्रम्पमैन को भी आप पिक कर सकते हो, नहीं तो आप सिखांगो के साथ जा सकते हो। फिलहाल मैं ट्रम्पमैन के साथ ही मतलब जा रहा हूँ। और ड्रीम इलेवन पर जो कुछ प्लेयर ऐड नहीं हुआ है अभी, मैच शुरू होने से पहले अगर कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर ऐड होता तब उसके ऊपर मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर वो सब आपको बता दूंगा। फिलहाल कैप्टन वाइस कैप्टन देख लेते हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन की अगर बात करें तो टेलर मास्टर पिक होने वाला है स्मॉल लीग में कैप्टन कैप्टन वाइस कैप्टन की। उसके साथ आप निशाक पटेल को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। आप इसको कैप्टन फिक्स कर दीजिए, वीसी आप रोटेट कर सकते हो, जैसे इसको आप निशाक पटेल को आप वीसी कर सकते हो, आप फैंसी को वीसी कर सकते हो और आप इरासमस को वीसी कर सकते हो, स्कॉल्टेज को वीसी कर सकते हो जब नामीबिया की टीम पहले बॉलिंग करे। लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा, बहुत सारे लोग इरासमस को वीसी कर रहे हैं, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा अब इरासमस को वीसी मत कीजिए क्योंकि इसका फॉर्म उतना भी ठीक ठाक नहीं है। उससे अच्छा निशाक पटेल है जो बैटिंग बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट दे सकते हैं और फैंसी भी है, ये भी बैटिंग बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट दे सकता है। वीडियो अच्छा लगा और इन्फॉर्मेटिव लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।